To my channel Amar Sayar Academy, this is Himanshu. आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं जादवपुर यूनिवर्सिटी के बारे में, जहां एम फार्मा और बी फार्मा दोनों ही कोर्स चलते हैं। क्या-क्या कोर्स चलते हैं और सबसे इंटरेस्टिंग बात इस यूनिवर्सिटी कि सबसे इंडिया में लोएस्ट Fees की मैं अगर बात करूं फार्मेसी कोर्सेज में, तो स्पेशली आपका नाम जो है वो आपको याद आ जाना चाहिए, जादवपुर यूनिवर्सिटी, सबसे कम Fees में फार्मेसी कोर्स चलाने वाला एक ऐसा कोर्स। बात करेंगे इसी वीडियो में। जैसे कि आप जानते हैं, देखिए ये एक वीडियो सीरीज चला रहा हूं मैं, जिसमें कि जितने भी यूनिवर्सिटीज हैं, कॉलेज हैं, जिसमें कि हम फार्मेसी कोर्सेज के बारे में स्पेशली डिस्कस करने वाले हैं। क्योंकि आप जानते हैं जैसे ही कोई सेशन स्टार्ट होता है काफी सारे स्टूडेंट का मैसेज रहता है कि सर कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी बेस्ट रह सकती है, तो एक-एक यूनिवर्सिटी जो मेरे हिसाब से सही लग रही है मुझे, उन सबको लेकर हम प्रॉपर वे में डिस्कशन कर रहे हैं उस यूनिवर्सिटी के बारे में, उस कॉलेज के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, देखिए जादवपुर यूनिवर्सिटी एक स्टेट, अ, यूनिवर्सिटी है वेस्ट बंगाल की। Uh, this is the one of the most top most university of Calcutta and West Bengal. तो यहाँ पे बी फार्मा और एम फार्मा दोनों ही कोर्सेज चलते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एकेडमिक में डिपार्टमेंट में आप इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में जाएंगे, pharmaceutical science and technology department में आप जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पे इस डिपार्टमेंट रिगार्डिंग जितनी भी फैकल्टी आप देख पा रहे हैं, ये सारी फैकल्टी वगैरह है। अब बात आती है कोर्सेज कौन-कौन से यहाँ पे चलते हैं। तो सबसे पहले देखिए बी फार्मा 4 ईयर का कोर्स चलता है, जिसकी इंटेक कैपेसिटी यहाँ पे लिखती हुई है 65 जो है इसकी इंटेक कैपेसिटी है। नेक्स्ट एम फार्मा की मैं बात करूं तो 2 साल का कोर्स है, जिसकी इंटेक कैपेसिटी जो है वो 35 यानी कि 35 स्टूडेंट यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। Next M pharma in clinical pharmacy and pharmacy practice भी यहाँ पे चलता है, जिसकी इंटेक कैपेसिटी 8 स्टूडेंट की है और यहाँ पे पीएचडी भी कोर्सेज चलता है। इन सारे कोर्सेज का सिलेबस क्या इसका करिकुलम है वो सारा का सारा यहाँ पे आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे क्या फैसिलिटी है, कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट है, कौन कौन से यहाँ पे अवार्ड मिले हुए हैं, ये सारा सब कुछ यहाँ पे डिटेल में लिखा हुआ है। अब इस यूनिवर्सिटी के बारे में जब भी नोटिफिकेशन आएगा एडमिशन रिगार्डिंग, उसकी भी अपडेट आपको हमारे चैनल पर जरूर मिलेगी। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात इसकी Fees की मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए अप्रोक्सीमेटली, अ, यहाँ पे वेबसाइट पे तो मुझे Fees स्ट्रक्चर नहीं पता चला, बट जब मैंने इस, अ, यूनिवर्सिटी के बारे में थोड़ा बहुत रिसर्च किया तो यहाँ पे मुझे जानने को मिला कि बी फार्मा की ओनली फॉर 2500 रुपये साल भर की Fees है और एम फार्मा की 9000 समथिंग जो है साल भर की Fees है। तो मतलब सबसे लोएस्ट Fees, अ, Fees जो है फार्मेसी सेक्टर में आप देख सकते हैं आप जादवपुर यूनिवर्सिटी में। और एक और, एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात आती है कि इस यूनिवर्सिटी में बी फार्म में एडमिशन लेने के लिए आपको डब्ल्यू बी जे ई यानी कि वेस्ट बंगाल का एक कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना पड़ता है, जिसकी रैंक आपकी 1000 से 1500 के बीच में आती है, तो आप यहाँ पे बी फार्मा में एडमिशन इजी वे में ले सकते हैं। एम फार्मा के लिए जीपेट और नॉन जीपेट दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। जीपेट के लिए यहाँ पे प्रेफरेंस मिलती है और टॉप मोस्ट, अ, जो स्टूडेंट है यहाँ पे भी इस यूनिवर्सिटी को प्रेफर करते हैं जादवपुर यूनिवर्सिटी के लिए। और एक और चीज़ है यहाँ पे कि देखिए नॉन जीपेट कैंडिडेट के लिए भी, अ, यहाँ पे एडमिशन अवेलेबल है, बट बहुत ही लिमिटेड है और उनको स्टाइपेंड जो है वो नहीं मिलेगा, ऐसा कुछ यहाँ पे स्कीम है। और यहाँ पे देखिए एक और बात है कि, अ, जितने भी, अ, सेल्फ फाइनेंस कोर्स जो है, सॉरी सेल्फ फाइनेंस नहीं, जितने भी एम फार्मा जो नॉन जीपेट और जीपेट कैंडिडेट है दोनों ही यहाँ पे एलिजिबल है। यहाँ पे कोलकाता स्टेट के स्टूडेंट के लिए भी रिजर्वेशन मतलब अवेलेबल है और रेस्ट ऑफ अदर स्टेट के भी स्टूडेंट जो है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ये सारा सब कुछ जो है करिकुलम रहने वाला है जादवपुर यूनिवर्सिटी का। इसके रिगार्डिंग जो भी एडमिशन अपडेट आती है वो भी आपको हमारे चैनल पर आने वाले टाइम में जरूर मिलेगी। तो एक और यूनिवर्सिटी के बारे में आज हमने रिव्यू किया जिसकी सबसे लोवेस्ट Fees है पूरे इंडिया में फार्मेसी कोर्स के लिए। कीप वॉचिंग, स्टे ट्यून, ऐसे ही pharma regarding news update, vacancy update, video lectures के लिए।